कक्षा चौथी, विषय हिंदी। पाठ क्रमांक चार, मैं कौन? बच्चों, मैं कौन इस पाठ में कुछ पहेलियाँ पूछी गई है। उन पहेलियों को पढ़कर, समझकर आपको बताना है कि उस पहेली में किसका नाम छुपा है। ठीक है बच्चों तो शुरू करते हैं। वर्षा में या धूप में आऊँ सबके काम, मुझको सिर पर तानते बुझो मेरा नाम। तो चलो बच्चों, बताओ इस पहेली में किसका नाम छुपा है? बारिश और धूप में दोनों में काम आने वाली ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे सिर पर तानते हैं? हाँ, बिल्कुल सही, छाता। तो चलो दूसरी पहेली शुरू करते हैं। बाहर से साधु जैसी जटाधारी काया, देह भले ही सख्त, भीतर कोमल मन है पाया। बच्चों, साधु जैसी जटाधारी काया मतलब उसकी काया यानी शरीर कैसा है? जटाधारी, जिसमें जटा ही जटा है और देह भले ही सख्त है, अंदर का मन कैसा है? एकदम कोमल है। तो बताओ वो कौन सी चीज़ है? समझ पाए? नहीं समझ पाए। यह एक खाने की चीज़ है, इसे पूजा में भी उपयोग में लाया जाता है। तो बताओ क्या हो सकता है वो चीज़? बिल्कुल सही, नारियल। नारियल जो होता है बाहर से जटाधारी और सख्त होता है और अंदर से एकदम नरम नरम मलाई निकलती है। तीसरी पहेली है, सब लोगों का साथ सच्चा, पूरे घर की करता रक्षा, नाम है क्या मेरा तुम बोलो, घर आओ तब मुझको खोलो। ऐसी कौन सी चीज़ है जो घर आने पर खोलते हैं और जो हम सबकी घर घर वालों की सामान की रक्षा करता है? बताओ। जिस समय हम घर पर नहीं होते हैं वो हमारी घर की रक्षा करता है। हाँ, बिल्कुल सही, घर का ताला, जिसे हम घर पर आने पर खोलते हैं। चौथी पहेली है, खुली रात में पैदा होती, हरी घास पर सोती, मोती जैसी मूरत मेरी, बादल की मैं पोती।
तो बच्चों, बताओ कौन सी चीज़ है जो खुली रात में पैदा होती है और हरी घास पर सोती है? सोचो, सुबह सुबह कभी घर के बाहर, बगीचे में या गांव में, खेतों में आपने देखा होगा, या आपके घर के बाहर गमला है, गमले के ऊपर खुली जगह में गमला रखा है तो उसकी पेड़ घास की पत्तियों पर देखा होगा, क्या होता है? बिल्कुल सही, पानी की बूंद, उसे कहते ओस। छह अक्षर का मेरा नाम, आता हूँ खाने में काम, आधा मैं फूलों में रहता, आधा मेरा फलों का नाम। सोचो बच्चों, ऐसी कौन सी चीज़ है जो खाने में काम आती है और उसका आधा नाम फूलों का है और आधा नाम जो है वो फलों का है? हाँ, बिल्कुल सही, गुलाब जामुन। गुलाब फूल का नाम है, जामुन फल का नाम है और दोनों को मिलाकर बनती है मिठाई, उसका नाम है गुलाब जामुन। रंग बिरंगी पोशाकों वाली, फूल फूल पर उड़ने वाली, सबके मन को भाने वाली, उड़ान है उसकी बड़ी निराली। कौन है वो? बिल्कुल सही, तितली। ये रंग बिरंगे पंखों की पोशाक वाली। तो बच्चों, पहेलियाँ सुनकर अच्छा लगा। धन्यवाद।